अब हम देखते हैं Macaulay's method. अभी हमने जो डिफ्लेक्शन निकालना सीखा था, स्लोप निकालना सीखा था, वो हमने डबल इंटीग्रेशन मेथड से निकालना सीखा था। तो देखिए, अगर प्रॉब्लम सिंपल है, खाली एकाक लोड लग रहे हैं, तो डबल इंटीग्रेशन मेथड से निकालना काफ़ी इजी है। ठीक, दो लोड लगते हैं तो थोड़ा सा मेहनत हमें ज़्यादा करना पड़ता है। अगर तीन लोड लगने लगते हैं तो प्रॉब्लम आपका क्या हो जाता है, और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, मेहनत आपकी क्या होती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम क्या करेंगे, Macaulay's method पढ़ेंगे। इसमें क्या रहेगा, कई लोड लगते रहेंगे तब भी हमें एक ही इक्वेशन बनानी पड़ेगी स्लोप निकालने के लिए किसी भी पॉइंट पर, और एक ही इक्वेशन बनानी पड़ेगी डिफ्लेक्शन निकालने के लिए किसी भी पॉइंट पर। तो इसमें क्या होगा, प्रॉब्लम आपका इजी हो जाएगा। और वही प्रॉब्लम अगर आप डबल इंटीग्रेशन मेथड से करेंगे तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, हमें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। अब डबल, अब Macaulay's method से आप किस तरीके से इक्वेशन बनाएंगे, इसमें भी हमको पहले बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना पड़ेगा, फिर उसको हम इंटीग्रेट करके स्लोप इक्वेशन बनाएंगे, फिर उसको इंटीग्रेट करके हम डिफ्लेक्शन इक्वेशन बनाएंगे। तो देखिए, इसमें पहले बीम डिफरेंशियल इक्वेशन हम कैसे बनाएंगे वो सारे केसेस हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, मान लीजिए एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसमें लोड लग रहा है W one, W two, W three. हम, हम जानते हैं कि इन लोड के कारण आपका क्या होगा, बीम में डिफ्लेक्शन इस तरीके से होगा। हमें निकालना है कि इसके नीचे डिफ्लेक्शन कितना होगा, इसके नीचे कितना होगा, इसके नीचे कितना होगा, यहाँ पे कितना होगा, मैक्सिमम कितना होगा, यहाँ पे स्लोप कितना आएगा, ये सारी चीज़ हमको कैलकुलेट करना है। अगर आपको Macaulay's method से करना है तो पहले आर वन are to के वैल्यू निकालना पड़ेगा, फिर उसके बाद जो सेक्शन आप लेंगे सबसे अंत में लेंगे, सबसे एंड में लेंगे। इस सेक्शन की जो डिस्टेंस है यहाँ से उसको मैंने क्या लिया है, that is x. ठीक, ये जो डिस्टेंस है आर वन की दूरी यहाँ से कितना है, एक्स है, तो डब्ल्यू वन की दूरी यहाँ से कितना होगा, एक्स माइनस ए होगा। डब्ल्यू टू की दूरी यहाँ से कितना होगा, एक्स माइनस बी होगा। डब्ल्यू थ्री की दूरी यहाँ से कितना होगा, that is x minus C होगा, है ना। पूरा कितना आपका एक्स है।
एक्स में से आप क्या करिए, सी को माइनस कर दीजिए, तो ये वाली दूरी आपकी निकल के आ जाएगी। तो ये दूरी कितनी आएगी, एक्स माइनस सी आएगी। ठीक, ये वाली दूरी आपको निकालना है, तो ये पूरी दूरी आपको मालूम है, पूरी कितनी है, एक्स है। उसमें से क्या करिए, इस बी को माइनस कर दीजिए, तो डब्ल्यू टू के लिए ये दूरी कितनी आ गई, एक्स माइनस बी। इसी तरह डब्ल्यू वन के लिए मैंने किया था, देखिए पूरा पूरा डिस्टेंस आपको मालूम है, पूरा कितना है, एक्स है, और ये जो डिस्टेंस है ये ए है, तो ये कितना होगा, एक्स माइनस ए होगा। ठीक, हम ये डिस्टेंस क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि हमको इन सब का मोमेंट यहाँ पे लेना है। तो देखिए हम जानते हैं moment at X, moment at X is equal to E I D square Y upon D X square होता है। ठीक, इज इक्वल टू हम आर वन का मोमेंट यहाँ लेंगे, डब्ल्यू वन का मोमेंट लेंगे, डब्ल्यू टू का मोमेंट यहाँ लेंगे और डब्ल्यू थ्री का मोमेंट यहाँ लेंगे। अपवर्ड फोर्स के कारण जो मोमेंट रहेगा उसको मैं पॉजिटिव लूंगा और डाउनवर्ड फोर्स के मोमेंट को मैं क्या लूंगा, निगेटिव लूंगा। तो देखिए पहले मैंने बनाए बीम डिफरेंशियल इक्वेशन। तो देखिए ये आर वन का मोमेंट मैंने लिया है, आर वन इंटू मैंने कितना लिखा है, टोटल डिस्टेंस कितना ये एक्स है, है ना, इस पॉइंट की दूरी आर वन से कितना है, दैट इज एक्स है, तो मैंने लिखा आर वन इंटू एक्स। फिर मैंने डब्ल्यू वन का मोमेंट लिया है, तो मैंने लिखा है ये डाउनवर्ड फोर्स है इसलिए इसके मोमेंट को मैंने निगेटिव लिखा है, minus W one into X minus A. फिर मैंने डब्ल्यू टू का मोमेंट लिया है, इसका इसका दूरी कितना आएगा, एक्स माइनस बी, तो minus W two into X minus B, क्योंकि ये डाउनवर्ड है, डिफ्लेक्शन इसके कारण नीचे होगा, इसलिए इसको मैंने निगेटिव लिखा। फिर मैंने डब्ल्यू थ्री का मोमेंट यहाँ पे लिया है, ये minus W three into X minus C. हमको क्या याद रखना है, देखिए पहला ये वाला पहले का मोमेंट है, ठीक, ये दूसरे का मोमेंट है, ये तीसरे का मोमेंट है और ये चौथे फोर्स का मोमेंट है। इसको हम एक डिब्बे में रखें, इसको दूसरे डिब्बे में, इसको तीसरे डिब्बे में, इसको चौथे डिब्बे में, सबको अलग अलग रखें। ये इक्वेशन एक ही है, ये इक्वेशन आपकी एक ही है। तो देखिए अगर इसके बीच में अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना तो पहले डिब्बे तक ही चीजें आपको लेना है। अगर आपको इन दोनों के बीच में स्लोप या डिफ्लेक्शन निकालना है तो दूसरे डिब्बे तक हमको चीजों को लेना है, मतलब यहां तक इक्वेशन लेना रहेगा। अगर तीसरे इन दोनों के बीच में कोई चीज आपको निकालना है स्लोप और डिफ्लेक्शन, तो तीसरे डिब्बे तक की चीज को अपने को लेना पड़ेगा, मतलब यहां तक इक्वेशन लेना पड़ेगा। अगर इनके बीच में अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना तो चौथा जो डिब्बा है यहां तक आपको इक्वेशन लेना पड़ेगा। ठीक, तो अभी तो ये आपकी बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनी है, इसको मैं एक बार इंटीग्रेट कर देता हूं तो स्लोप इक्वेशन बन जाएगी। ध्यान रखिएगा इसको जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो जो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आएगा वो पहले वाले टर्म के साथ आप हमेशा जोड़ेंगे।
जो पहला वाला टर्म है इसके साथ हमेशा कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन जाएगा। तो देखिए मैंने इसको लिखा, इसको मैंने इंटीग्रेट करा पूरी टर्म को, तो आर वन एक्स को इंटीग्रेट करा x square by two plus c one पहले के साथ आ गया। इसको इंटीग्रेट करा तो x माइनस ए का होल स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, ये x माइनस बी का होल स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, x माइनस सी का होल स्क्वायर बाई टू हो जाएगा। ये बन गई आपकी स्लोप इक्वेशन। अब मैं इसको एक और बार इंटीग्रेट करूंगा तो आपका डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन जाएगा। तो देखिए एक्स स्क्वायर को मैंने इंटीग्रेट करा तो एक्स क्यूब बाई थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे एक्स क्यूब बाई सिक्स आ गया। सी वन को इंटीग्रेट करा तो सी वन एक्स आ गया, यहाँ पे एक और कांस्टेंट आ गया दैट इज सी टू। इसको मैंने इंटीग्रेट करा x माइनस ए के होल स्क्वायर को तो x माइनस ए, ए का होल क्यूब बाई थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। इसी तरह इसको इंटीग्रेट करा तो x माइनस बी का होल क्यूब बाई सिक्स आ जाएगा, ये x माइनस सी का होल क्यूब बाई सिक्स आ जाएगा। ये क्या बन जाएगी आपकी डिफ्लेक्शन इक्वेशन। अब हमें सी वन और सी टू का मान निकालना है, तो हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, ए और बी पे डिफ्लेक्शन जीरो होगा। ए और बी पे डिफ्लेक्शन क्या होगा, जीरो होगा। जहां पे सपोर्ट लगा रहेगा वहां पे डिफ्लेक्शन कितना होगा, जीरो होगा। हम लिखेंगे for finding the value of C one and C two, x बराबर जीरो पे deflection y equal to zero होगा। We will get the value of C two. जब x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो डिफ्लेक्शन y कितना होगा, जीरो। जब ये आप पुट कर देंगे तो you will get the value of C two. जब x की वैल्यू l हो जाएगी तब भी y की वैल्यू जीरो होगी, तो x की वैल्यू l पुट करिएगा और y की वैल्यू कितना पुट करना, जीरो, तो you will get the value of C one. अब इंपॉर्टेंट चीज, अब इंपॉर्टेंट चीज, अब देखिए कोई पूछेगा, देखिए बीम में डिफ्लेक्शन तो आपका इस तरीके से होगा, ठीक। कोई पूछेगा इसके नीचे डिफ्लेक्शन कितना होगा, ठीक है, तो ये डिफ्लेक्शन इक्वेशन की का यूज आप करेंगे तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन निकालना तो x की वैल्यू कितना पुट करेंगे, a पुट करेंगे। तो देखिए अगर x की वैल्यू यहाँ पे आप a पुट कर देंगे तो ये पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी। ये जैसे जीरो हो जाएगी तो आगे वाली कोई भी टर्म आपको नहीं लेना है। तो यहाँ पे अगर डिफ्लेक्शन निकालना है तो आपकी इक्वेशन खाली इतना लेना है आपको, ठीक। इन दोनों का मल्टी, इन दोनों को जो माइनस करेंगे तो इसकी वैल्यू कभी निगेटिव नहीं आनी चाहिए, ये याद रखिएगा। यहाँ पे जो भी वैल्यू आप पुट करेंगे तो उसकी वैल्यू कभी निगेटिव नहीं आनी चाहिए। तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन आपको निकालना तो, तो x की वैल्यू आप कितना पुट करेंगे इस इक्वेशन में, a, a। तो यहाँ पे a पुट करते तो ये पूरा जीरो हो जाता है, ये जीरो हो गया मतलब आगे के सारी टर्म आपको छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ पे a माइनस बी करेंगे तो ये निगेटिव आ जाता, ठीक। मतलब यहाँ पे डिफ्लेक्शन निकालने के लिए खाली इतनी इक्वेशन की मदद आपको लेना है। अगर आपको यहाँ पे डिफ्लेक्शन निकालना है कि यहाँ पे ये वाला डिफ्लेक्शन कितना होगा, तो हमको तो हमको क्या करना है, x की वैल्यू कितना पुट करना है, b पुट करना है इस वाले इक्वेशन में। तो देखिए अगर मैं x की वैल्यू यहाँ पे b पुट करूंगा तो ये वाली टर्म जीरो हो जाएगी, ये जीरो हो जाएगी तो हमको क्या करना, आगे की सारी टर्म छोड़ देना है, ठीक। क्योंकि अगर यहाँ पे b पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू b माइनस सी क्या आ जाएगा, निगेटिव आ जाएगा, क्योंकि b कम है c ज़्यादा है, तो निगेटिव कभी नहीं आना चाहिए। तो मतलब अगर यहाँ पे डिफ्लेक्शन निकालना है तो ये पहला खाना, ये दूसरा खाना, तो हमें दो खाने तक इक्वेशन लेना है, ये यहाँ तक लेना है इक्वेशन, ठीक। ये पहला, ये पहला खाना और ये दूसरा खाना, तो यहाँ पे आपका डिफ्लेक्शन आ जाएगा। अगर यहाँ पे आपको डिफ्लेक्शन निकालना है तो x की वैल्यू आपको कितना पुट करना है, c पुट करना पड़ेगा। तो देखिए अगर डिफ्लेक्शन इक्वेशन से आप देखेंगे, अगर डिफ्लेक्शन इक्वेशन से आप देखेंगे और अगर आपने x की वैल्यू यहाँ पे c पुट करी, अगर x की वैल्यू आपने यहाँ पे c पुट करी तो ये जीरो हो जाएगा। मतलब अगर यहाँ पे आपको डिफ्लेक्शन निकालना है तो आपको यहाँ तक इक्वेशन लेना पड़ेगा, ये यहाँ तक, ये एक खाना, दो खाना, तीन खाना, तो ये एक खाना, दो खाना और ये तीन खाना, तो यहाँ, यहाँ पे हो रहा है। फिर इसके आगे कोई चीज कैलकुलेट करना है तो आपको चौथे खाने वाली भी चीज लेना पड़ेगा। यही कंसेप्ट स्लोप में भी रहता है। अगर ए पे स्लोप निकालना है तो एक्स की वैल्यू कितना पुट करेंगे, जीरो। तो एक्स की वैल्यू अगर यहाँ पे मैंने जीरो पुट कर दी तो ये माइनस ही आ जाएगा, तो ये माइनस नहीं आना चाहिए कभी इसकी वैल्यू, है ना। यहाँ पे भी जीरो पुट कर देंगे तो निगेटिव आना चाहिए। कैसे, यहीं पे वैल्यू जीरो या निगेटिव आई तो आगे की सारी चीजें अपने को छोड़ देना है, आगे की सारी चीजें हमें क्या करना है, छोड़ देना है। तो यहाँ पे अगर आपको स्लोप निकालना है तो खाली आपको इतनी इक्वेशन, खाली आपको क्या करना है, इतनी स्लोप वाली इक्वेशन लेना है, ठीक। तो इसके बीच में कहीं पे भी आ जाएगा। अगर इसके बीच में अगर आपको स्लोप निकालना है कहीं पे भी तो आपको क्या करना है, सेकंड खाने तक जाना है, ठीक। इसके बीच में अगर आपको स्लोप निकालना है कहीं पे भी तो आपको थर्ड को खाने तक आपको इक्वेशन को लेना है, और अगर इसके बीच में आपको कहीं स्लोप निकालना है तो ये फोर्थ खाने तक आपको इक्वेशन लेना है, मतलब पूरी इक्वेशन लेना पड़ेगा अगर इन दोनों के बीच में अगर कोई चीज कैलकुलेट करना है। तो आपने यहाँ पे बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाई और स्लोप और डिफ्लेक्शन इक्वेशन बनाना सीखा। ये, ये आपका क्या सिंपली सपोर्टेड बीम पे खाली पॉइंट लोडिंग लग रहा था। अब देखिए अगर केस आपका ऐसा बने, सेकंड केस मैं थोड़ा क्या करता हूँ, पॉइंट लोडिंग का पोजीशन चेंज कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने सपोर्ट लगा दिया और यहाँ पे सपोर्ट लगा दिया, तो यहाँ पे आपका क्या होगा, डिफ्लेक्शन जीरो होगा x बराबर ए पे, और x बराबर एल पे भी डिफ्लेक्शन क्या होगा, जीरो। तो इसके लिए पहले बीम डिफरेंशियल इक्वेशन आप बनाएंगे तो एंड में आप सेक्शन लेंगे सबसे एंड में। तो ये जो डिस्टेंस है ये कितना है आपका, x है। तो अपने को यहाँ पे मोमेंट सबसे पहले इसका लेंगे पहले, फिर इसका लेंगे, इसको दूसरे खाने में रखेंगे, फिर इसका लेंगे, इसको तीसरे खाने में रखेंगे, फिर इसको लेंगे, फिर इसको चौथे खाने में रखेंगे। तो देखिए हमने लिखा हमने बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाई, पहले इसका मोमेंट लिया माइनस डब्ल्यू इंटू एक्स, फिर इसका मोमेंट लिया, ये अपवर्ड लग रहा है इसलिए मैंने प्लस लिखा, plus R one into X minus A, ये डाउनवर्ड लग रहा था इसको मैंने माइनस लिखा, ये डाउनवर्ड लग रहा है इसके मोमेंट को मैंने माइनस लिखा, minus W two into X minus B, ये डाउनवर्ड लग रहा है इसको मैंने चौथे खाने में रखा, minus W three into X minus C. ठीक, अब देखिए इसके लिए जो दूरी आएगी, जो डिस्टेंस आएगा, ये पूरा एक्स आएगा, ये पूरा एक्स आएगा, इसलिए minus W one into X लिखा है। लेकिन आर वन के लिए जो डिस्टेंस आएगा, आर वन के लिए जो डिस्टेंस आएगा ये वाला, ये कितना आएगा, एक्स में से आपको क्या करना पड़ेगा, इस ए को माइनस करना पड़ेगा, तो आर वन का ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा, that is X minus A, तो R one into X minus A लिखा। इसी तरह डब्ल्यू टू के लिए क्या आएगा ये distance, W two into X minus B आएगा ये वाला, और ये वाला डिस्टेंस कितना आएगा, एक्स माइनस सी आएगा। तो क्या करना है हमको, ये डाउनवर्ड लग रहा है, ये तीनों डाउनवर्ड लग रहे हैं तो इनको मैं निगेटिव लिखूंगा, ये अपवर्ड लग रहा है तो इसको पॉजिटिव लिखूंगा। अंत से चालू करना है, पहले इसको लेना है, फिर इसको लेना है, फिर इसको लेना है, फिर इसको लेना है। तो देखिए अब मैं क्या करूंगा, ये बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई। अब मैं इसको एक बार इंटीग्रेट कर दूंगा। इंटीग्रेट करने के बाद जो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आएगा उसको पहले टर्म के साथ में जोड़ूंगा। तो मैंने इसको इंटीग्रेट करा, dy by D x की value I x square by two plus c one, ये पहले के साथ जोड़ा। फिर इसको इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर बाई टू, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपका आएगा एक्स माइनस बी का होल स्क्वायर बाई टू, फिर इसको इंटीग्रेट करेंगे एक्स माइनस सी का होल स्क्वायर बाई टू, ये अपवर्ड है तो यहाँ पे प्लस। अब इसको एक और बार इंटीग्रेट करेंगे तो डिफ्लेक्शन इक्वेशन आ जाएगी। तो इनको इंटीग्रेट करा तो ये तो आ गया एक्स क्यूब बाई सिक्स आ गया, सी वन एक्स आ जाएगा प्लस सी टू आ जाएगा। इसी तरह आपने इस वाले टर्म को इंटीग्रेट कर लिया, इसको इंटीग्रेट कर दिया और इंटीग्रेट कर दिया, तो ये टर्म आपकी आ जाएगी। तो केस अगर ऐसा है तो इस तरीके से आप स्लोप और डिफ्लेक्शन इक्वेशन बनाएंगे। अब इसमें सी वन सी टू की वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा। जब सी वन सी टू निकालेंगे तो हम कंडीशन क्या रखेंगे, x बराबर ए पे, x बराबर ए पे y की वैल्यू जीरो है। देखिए यहाँ पे सपोर्ट लगा है, यहाँ पे डिफ्लेक्शन जीरो होगा, यहाँ पे x की वैल्यू कितनी आएगी, a आएगी। अब x बराबर L पे भी y की वैल्यू क्या है, जीरो है। X की वैल्यू L पे भी y क्या है, जीरो है। तो देखिए बीम में डिफ्लेक्शन होगा, बीम में कुछ इस तरीके का डिफ्लेक्शन होगा, ये ऐसा कुछ डिफ्लेक्शन होगा, ये बीम आपकी इस तरीके से बेंड होगी। किसी पॉइंट पे मैक्सिमम डिफ्लेक्शन भी आपको मिलेगा। मैक्सिमम डिफ्लेक्शन आपको जहां पे भी मिलेगा वहां पे स्लोप कितना होगा, जीरो होगा। जहां पे भी डिफ्लेक्शन आपको मैक्सिमम मिलेगा वहां पे dy by D x की वैल्यू कितनी मिलेगी, जीरो। तो मान लीजिए अगर यहाँ पे डिफ्लेक्शन मैक्सिमम है, कहाँ पे, इन दोनों के बीच में, तो यहाँ पे dy by D x क्या करेंगे, जीरो करेंगे। तो इक्वेशन पहले खाना, सेकंड खाना और ये थर्ड खाना। अगर मैंने बोला कि इसके बीच में डिफ्लेक्शन कितना है, मैक्सिमम है, तो इसके बीच में स्लोप कितना होगा, जीरो होगा। तो स्लोप वाली इक्वेशन यहां तक लेंगे, तीसरे खाने तक, यहां तक, और इक्वल टू अपन जीरो करेंगे। फिर ये वाला पॉइंट अपन निकालेंगे जहां पे स्लोप जीरो हो रहा है, उस पॉइंट को हम क्या करेंगे, डिफ्लेक्शन इक्वेशन में पुट करेंगे। तो डिफ्लेक्शन इक्वेशन भी हम यहीं तक लेंगे, डिफ्लेक्शन इक्वेशन भी हम यहीं तक लेंगे। फिर वहां पे क्या आएगा, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन निकल के आ जाएगा। ये हम प्रॉब्लम में देखेंगे। फिर हम तीसरा केस देखते हैं। तो ये है हमारा थर्ड केस। तो इसमें देखिए एक सिंपली सपोर्टेड बीम है और जिसपे पॉइंट लोडिंग भी लग रहा है और यूडीएल भी लग रहा है। तो इसमें हमको स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना है। तो देखिए अगर डबल इंटीग्रेशन मेथड से करेंगे तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, सबके लिए इंडिविजुअल निकालिए, बाद में एल्जेब्रिक सम करिए। हम इसलिए क्या कर रहे हैं, Macaulay's method से कर रहे हैं। तो इसके लिए देखिए बीम डिफरेंशियल इक्वेशन हम कैसे बनाएंगे, ठीक। तो <laughs> यहाँ पे लोड लग रहा है और यूडीएल भी लग रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, पहले हम क्या करेंगे, सेक्शन लेंगे अंत में। सबसे एंड में मैंने एक सेक्शन लिया जिसकी दूरी यहाँ से कितना है, एक्स है। देखिएगा यहाँ पे आर वन के साथ में इस पूरे यूडीएल को लूंगा, आर वन के साथ में क्या करूंगा, इस पूरे यूडीएल को मैं लूंगा। डब्ल्यू वन के साथ यूडीएल नहीं आएगा, डब्ल्यू टू के साथ भी यूडीएल नहीं आएगा, डब्ल्यू थ्री के साथ भी यूडीएल आपका नहीं आएगा। अगर यूडीएल आपका यहां से लगना चालू होता, अगर यूडीएल आपका कहां से लगता, डब्ल्यू वन से लगता यहां तक, तो यूडीएल को आपको डब्ल्यू वन के साथ लेना पड़ता, यूडीएल को तब आपको डब्ल्यू वन के साथ लेना पड़ता। अगर यूडीएल आपका यहां से लगता डब्ल्यू टू से, तो यूडीएल को आपको डब्ल्यू टू के साथ लेना पड़ता। अगर यूडीएल आपका यहां से लगता तो यूडीएल को आपको डब्ल्यू थ्री के साथ लेना पड़ता। अब यूडीएल आपका कहां से लग रहा है, आर वन से लग रहा है, तो इस यूडीएल को आप क्या करेंगे, आर वन के साथ आप लोग लेंगे। तो ये सारे केसेस हम देखते हैं। तो देखिए आर वन का मोमेंट आप यहां पे लेंगे तो कितना आएगा, आर वन इंटू एक्स आएगा। अब यूडीएल का मोमेंट अगर आप यहाँ पे लेंगे तो पहले पूरे यूडीएल का वेट निकालेंगे, तो पूरे यूडीएल का वेट कितना आएगा, ओमेगा एक्स आएगा। ये वेट यहां से कितने दूरी पर लगेगा, एक्स बाई टू दूरी पर लगेगा। तो omega x into x by two कर देंगे तो omega x square by two आ जाएगा। तो R one into R one into x minus omega x square by two, ये पहले खाने में आप लिखेंगे। देखिए मैं लिखता हूं, मैंने क्या लिखा, plus R one into x minus omega x square by two, ये पहले खाने में लिखेंगे। फिर ये जो डब्ल्यू वन का मोमेंट है इसको मैं सेकंड खाने में लिखूंगा। इसको मैंने माइनस क्यों लिखा, क्योंकि ये डाउनवर्ड है, minus W one into x minus a. X minus a क्यों लिखा, क्योंकि ये जो दूरी आएगी ये एक्स माइनस ए आएगी। इसी तरह मैंने क्या लिखा, W two into x minus b, क्योंकि ये दूरी आपकी कितनी है, एक्स माइनस बी है। फिर मैंने डब्ल्यू थ्री का मोमेंट लिया ये, तो ये डिस्टेंस कितना आएगा, एक्स माइनस सी, तो minus W three into x minus c. ये बन गई बीम डिफरेंशियल इक्वेशन। इसको मैं एक बार इंटीग्रेट करूंगा और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को पहले खाने के साथ मैं लिखूंगा। तो इसको मैं इंटीग्रेट करके स्लोप इक्वेशन बना लेता हूं। तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, ये आ जाएगा omega x cube by six हो जाएगा प्लस सी वन। इसी तरह एक्स माइनस ए पूरे को एक लेंगे, एक्स माइनस ए का whole square by two, x minus b का whole square by two, x minus c का होल स्क्वायर बाई टू। ये बन गई आपकी स्लोप इक्वेशन। इसको मैं एक और बार इंटीग्रेट करूंगा तो आपका डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन जाएगा। तो देखिए मैंने इसको एक बार, इस पूरे टर्म को एक और बार इंटीग्रेट कर दिया और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले टर्म के साथ आ रहा है। अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन इन दोनों के बीच में लेना है तो आपको क्या करना है, पहले खाने तक स्लोप वाली इक्वेशन लेना है और पहले खाने तक डिफ्लेक्शन वाली इक्वेशन लेना है। अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन इन दोनों के बीच में लेना है तो स्लोप और डिफ्लेक्शन की जो इक्वेशन है वो आपको इन सेकंड खाने तक लेना है। अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन इन दोनों के बीच में निकालना है तो आपको ये थर्ड खाने तक स्लोप और डिफ्लेक्शन की इक्वेशन लेना पड़ेगा, यहां तक लेना पड़ेगा। ठीक, अगर स्लोप और डिफ्लेक्शन इन दोनों के बीच में कहीं निकालना है तो स्लोप और डिफ्लेक्शन वाली इक्वेशन थर्ड खाने तक लेना पड़ेगा। अगर स्लोप या डिफ्लेक्शन यहाँ पे इनके बीच में कहीं पे निकालना है तो आपको ये पूरी इक्वेशन लेना पड़ेगा, पूरी इक्वेशन आपको लेना पड़ेगा। ठीक, तो इसमें अब अपने को सी वन सी टू की वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो हम जानते हैं x बराबर जीरो पे भी y की वैल्यू जीरो होगी और x बराबर l पे भी y की वैल्यू जीरो होगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा x बराबर जीरो पे y बराबर zero, we will get the value of C two, और x बराबर l पे y बराबर zero, we will get the value of C one. देखिए इसमें एक और चीज, x बराबर जीरो, x बराबर जीरो पुट कर रहे हैं तो y की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो। तो देखिए जब x बराबर जीरो पुट करेंगे तो खाली इतनी इक्वेशन आप लेंगे पहले खाने तक, क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे आप जीरो पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू निगेटिव आ जाएगी, ये निगेटिव कभी नहीं आनी चाहिए। ये जैसे जीरो हुई या निगेटिव हुई तो आगे की सारी चीजें छोड़ देना है अपने को। तो जब x बराबर जीरो पुट करेंगे तो आपको इक्वेशन खाली यहीं तक लेना है। तो x बराबर जीरो पुट करेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो C2 की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। C2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। अब x की वैल्यू L पुट करेंगे, अगर x की वैल्यू कोई बोलेगा L आप पुट करिए तो y की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो। तो L अगर यहाँ पे पुट करेंगे तब भी ये निगेटिव नहीं आएगा, यहाँ करेंगे तब भी ये निगेटिव नहीं आएगा, L माइनस सी भी वैल्यू निगेटिव नहीं आएगी। मतलब जब x बराबर L पुट करेंगे तो ये पूरी इक्वेशन को आपको लेना पड़ेगा, क्या वैल्यू निकालने के लिए, C1 की वैल्यू निकालने के लिए। अगर देखिए आपको डिफ्लेक्शन कहाँ निकालना है, मान लीजिए आपको डिफ्लेक्शन यहां निकालना है, ठीक, तो यहाँ पे x की वैल्यू कितना पुट करेंगे, a। तो x की वैल्यू देखिए a यहाँ पे पुट कर देंगे, अगर ये डिफ्लेक्शन इक्वेशन में तो ये जीरो हो जाएगी, तो ये पूरी वैल्यू छोड़ देना, तो खाली इतनी इक्वेशन में x की वैल्यू a आपको पुट करना पड़ेगा। इसी तरह अगर आपको, अगर आपको इस पॉइंट पे डिफ्लेक्शन निकालना है तो x की वैल्यू कितना पुट करना पड़ेगा, b। तो देखिए यहाँ पे b पुट करेंगे तब तो ये पॉजिटिव ही आएगा, यहाँ पे b पुट कर दिए तो ये वैल्यू क्या हो गई, जीरो, जीरो आ गई तो उसको छोड़ दीजिएगा। तो खाली इतनी इक्वेशन आपको लेना है और डिफ्लेक्शन कहाँ पे निकालना है, इस पॉइंट पे आपको निकालना है। अगर आपको यहाँ पे ये वाला डिफ्लेक्शन निकालना है, ये कितना होगा, तो x की वैल्यू कितना पुट करना पड़ेगा, c पुट करेंगे। तो हर जगह c पुट करेंगे, यहाँ पे c पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगी, तो इसको नहीं लेना है, तो खाली आपको ये वाली इक्वेशन लेना पड़ेगा, इतनी इक्वेशन लेंगे। अगर इसी प्रॉब्लम में कोई बोलेगा मैक्सिमम डिफ्लेक्शन कहाँ होगा, तो देखिए मान लीजिए आपको इन दोनों के बीच में मैक्सिमम डिफ्लेक्शन नजर आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे इन दोनों के बीच में मैक्सिमम डिफ्लेक्शन आपको नजर आ रहा है, इट इज द मैक्सिमम मान लीजिए। तो यहाँ पे dy by D x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे dy by D x की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो dy by D x को जीरो करके हम ये वाली दूरी निकाल लेंगे कि ये दूरी कितनी आएगी। तो कहाँ तक इक्वेशन लेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो देखिए ये आपका फर्स्ट खाना, सेकंड खाना और थर्ड खाना, यहाँ तक इक्वेशन लेंगे और dy by D x को क्या करेंगे, इक्वल टू अपन क्या करेंगे, जीरो करेंगे और x की वैल्यू निकाल लेंगे। जो x की वैल्यू आएगी वो नीचे वाली इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, यहाँ तक की इक्वेशन में पुट कर देंगे, तो आपका क्या निकल के आ जाएगा, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन निकल के आ जाएगा। तो इस प्रॉब्लम में आपने क्या देखा, चूंकि यूडीएल आपका आर वन से चालू हुआ है इसलिए यूडीएल को आर वन के साथ लेना है। तो देखिए यूडीएल को मैंने पहले खाने में लिखा है।
अगले केस में मान लीजिए यूडीएल आर वन से चालू नहीं हो रहा है, यूडीएल आपका मान लीजिए डब्ल्यू वन से चालू हो रहा है, ये यहाँ से चालू हो रहा है। अब यूडीएल को डब्ल्यू वन के साथ लेना पड़ेगा, तो देखिए यूडीएल आपका सेकंड खाने में जाएगा। पहले तो अपन ने यहाँ पे सेक्शन लिया, इसकी दूरी यहाँ से कितना एक्स, अब हमने बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाया, तो आर वन का मोमेंट कितना आएगा, आर वन इंटू एक्स आएगा। अब डब्ल्यू वन के मोमेंट के साथ मैंने यूडीएल के मोमेंट को जोड़ा है क्योंकि यूडीएल यहाँ से चालू हुआ है, तो यूडीएल का मोमेंट लेना है तो देखिए ये पूरा डिस्टेंस कितना आएगा, ये x माइनस ए आएगा। यूडीएल कितने लेंथ पे लग रहा है, x माइनस ए पे लग रहा है, तो यूडीएल का टोटल वेट कितना आएगा, that is omega into x minus a. ये यूडीएल का आपका टोटल वेट आ जाएगा। ये वेट यहां से कितने दूरी पर लगेगा, x minus a divided by two पे लगेगा। तो यू, यूवीएल का यूडीएल का जब मोमेंट लेंगे तो क्या लिखेंगे, omega into x minus a into x minus a divided by two. तो ये क्या हो जाएगा, x माइनस ए का होल स्क्वायर बाई टू हो जाएगा। वही चीज मैंने यहाँ पे लिखा है। तो देखिए पहले आर वन का मोमेंट मैंने प्लस लिखा है क्योंकि ये अपवर्ड है, डब्ल्यू वन और यूडीएल आपका नीचे लग रहा है, तो देखिए मैंने दोनों को माइनस लिखा है, तो दोनों को मैंने माइनस कर दिया है, एक ही खाने में लिखा है। फिर डब्ल्यू टू के साथ आप कुछ नहीं लिखेंगे क्योंकि यूडीएल को आपने डब्ल्यू वन के साथ ले लिया है तो इसको सिंगल खाने में लिखा है। डब्ल्यू थ्री के साथ आप कुछ नहीं लिखेंगे तो इसको भी मैंने सिंगल खाने में लिखा है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार इंटीग्रेट करेंगे और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले खाने के साथ आप जोड़ेंगे तो ये आपकी बन गई स्लोप इक्वेशन। फिर इसी पूरे टर्म को देखिए, इसको भी मैंने इंटीग्रेट कर दिया और इसको भी इंटीग्रेट कर दिया। फिर इस पूरे टर्म को फिर से इंटीग्रेट करेंगे और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को पहले खाने के साथ जोड़ेंगे। तो देखिए सी वन को इंटीग्रेट करेंगे, सी वन एक्स आ जाएगा, यहाँ पे सी टू एक नया इंटीग्रेशन आ जाएगा। एक्स स्क्वायर बाई टू को इंटीग्रेट करा तो एक्स क्यूब बाई सिक्स आ गया। इन दोनों टर्म को मैंने यहाँ पे इंटीग्रेट करा है, इन दोनों का इंटीग्रेशन ये हो जाएगा। फिर इसका इंटीग्रेशन आ गया, इसका इंटीग्रेशन आ गया। अब हमें सी वन सी टू की वैल्यू निकालना है। हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, जब x की वैल्यू जीरो रहेगी तो y की वैल्यू आपकी जीरो आ जाएगी। X की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो y की वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो पहले इतनी इक्वेशन आपको खाली लेना रहेगा, ठीक। काहे किसकी वैल्यू निकालने के लिए, सी टू की वैल्यू निकालने के लिए, क्योंकि x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे, यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो ये निगेटिव आ गए, निगेटिव आ गए तो ये सारी चीज छोड़ देना है। अब सेकंड केस क्या है, जब x की वैल्यू कितना पुट करेंगे, L, तो y की वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो x की वैल्यू L पुट करेंगे तो अपने को पूरी इक्वेशन लेना पड़ेगा, क्या निकालने के लिए, C1 की वैल्यू निकालने के लिए, क्योंकि x की वैल्यू मान लीजिए यहाँ पे L पुट करा तो L माइनस सी तो आपका पॉजिटिव आएगा, मतलब पूरी इक्वेशन आपको लेना है। तो आप क्या समझे, अगर W1 के साथ आपका यूडीएल रहेगा तो यूडीएल को W1 के साथ आपको लेना है। फिर अगला केस, अब यूडीएल को मैं W2 के साथ लगाऊंगा।
अब यूडीएल को देखिए मैंने W2 के साथ लगाया है, तो पहले R1 का मोमेंट आप लेंगे। देखिए यहाँ पे अपने को एक सेक्शन लेना पड़ेगा, सेक्शन की दूरी यहाँ से कितना है x। R1 का मोमेंट यहाँ पे लेंगे, फिर W1 का मोमेंट यहाँ लेंगे, उसके बाद W2 और UDL का मोमेंट यहाँ पे लेंगे, जिसको एक खाने पे लिखेंगे। देखिए मैंने मोमेंट लिया और W3 का मोमेंट अलग से लेंगे, तो देखिए इन दोनों को अपने को एक खाने में लिखना है। ठीक, आप W2 का मोमेंट यहाँ लेंगे तो ये जो डिस्टेंस आपका आएगा ये कितना आएगा, x माइनस बी आएगा। आपको फिगर से ये नजर आ रहा है। तो W2 two into x minus B आ गया। अब अपने को UDL का मोमेंट लेना है तो UDL का टोटल वेट निकालना पड़ेगा। तो UDL का वेट कितना आएगा, omega into x minus B आएगा। ये क्या आएगा आपके इस UDL का वेट। ये वेट यहां से कितने दूरी पर लगेगा, that is x minus B divided by two पे लगेगा। अब क्या करेंगे आप, UDL का मोमेंट लेंगे तो omega into x minus B into x minus B divided by two, तो ये कितना हो जाएगा ओमेगा एक्स माइनस बी का होल स्क्वायर बाय टू। फिर हम वही काम करेंगे जो पिछले प्रॉब्लम में किया था, हम इसको एक बार इंटीग्रेट करेंगे और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को पहले टर्म के साथ जोड़ेंगे। तो ये आपका आ गया, ये एक बार इंटीग्रेट कर दिया ऊपर वाली इक्वेशन को, तो ये स्लोप इक्वेशन आ गई। इसको मैं एक और बार इंटीग्रेट करूंगा तो आपकी ये डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन गई। हम सी वन सी टू की वैल्यू निकालना रहेगा, तो हम जानते हैं x की वैल्यू जीरो पे डिफ्लेक्शन y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, और x बराबर L पे भी डिफ्लेक्शन y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। अगले केस में मैं ये ये जो UDL लग रहा है उसको मैं W3 के साथ ले लूंगा। ठीक है, अगले केस में W3 के मतलब यहीं से बनाऊंगा। तो देखिए अगला केस देखते हैं, ये देखिए अब UDL को किसके साथ लेना है आपको, W3 के साथ लेना है। ठीक, तो यहाँ पे आपको अंत में एक सेक्शन लेना पड़ेगा, इसकी दूरी यहाँ से कितना x। अब आपको बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना पड़ेगा। तो आप जानते हैं moment at x equal to E I D square y upon D x square. तो देखिए पहले आपने आर वन का मोमेंट लिया, आर वन इंटू एक्स, फिर इसका मोमेंट लिया minus W one into x minus A, नीचे लग रहा है डिफ्लेक्शन नीचे हो रहा है इसलिए निगेटिव लिया, फिर इसका मोमेंट लिया ये, और फिर इन दोनों को एक साथ लेना है क्योंकि यूडीएल यहां से लग रहा है। तो ये देखिए इन दोनों को मैंने एक साथ लिया, minus W three into x minus C minus. अब यू यूडीएल का मोमेंट लेना है तो यूडीएल का पहले टोटल वेट निकालना पड़ेगा। तो ये डिस्टेंस आपका कितना आएगा, x माइनस सी आएगा। तो x माइनस सी लेंथ पे जो यूडीएल लग रहा है उसका वेट कितना आएगा, omega into x minus C.
और ये वेट की दूरी यहाँ से कितना आएगा, x minus c divided by two आएगा। तो आपने क्या करा, यूडीएल का मोमेंट लिया, omega into x minus c into x minus c का होल स्क्वायर बाई टू, तो ये आ जाएगा ओमेगा एक्स माइनस सी का होल स्क्वायर बाई टू। जितने भी डाउनवर्ड लग रहे हैं सबको मैंने क्या लिखा, निगेटिव, और यूडीएल और डब्ल्यू थ्री को एक खाने में लिखा है। ठीक, अब इसको हम क्या करेंगे, एक बार हम इंटीग्रेट कर देंगे और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले खाने में लिखेंगे, तो ये आपकी बन गई स्लोप इक्वेशन। इससे आप स्लोप कहीं पे भी निकाल सकते हैं इस पूरे बीम में। एक और बार इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये आपका बन गया डिफ्लेक्शन इक्वेशन, और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को मैंने पहले खाने में ही लिखा है। अब हमें सी वन सी टू की वैल्यू निकालना है, तो जहां पे सपोर्ट लगा रहता है वहां पे डिफ्लेक्शन जीरो आता है। हम जानते हैं कि x की वैल्यू जहां पे जीरो है वहां पे डिफ्लेक्शन y की वैल्यू जीरो है, और x की वैल्यू जहां पे l है वहां पे भी डिफ्लेक्शन y की वैल्यू क्या है, जीरो है। तो इस तरीके से हम इक्वेशन ये बनाते हैं। हम अगला केस भी देखते हैं, केस नंबर सेवन। अब हम केस नंबर सेवन देखते हैं। देखिए यहाँ पे भी आपको एक सिंपली सपोर्टेड बीम दिया हुआ है जिसपे यूडीएल और पॉइंट लोडिंग लग रही है। तो हमें स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना है, तो हमें इक्वेशन बनाना पड़ेगा। पहले बीम डिफरेंशियल इक्वेशन, फिर स्लोप इक्वेशन, फिर डिफ्लेक्शन इक्वेशन। तो बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने के लिए पहले यहाँ पे आपको एक सेक्शन लेना पड़ेगा, इसको हमने बोला दैट इज एक्स। यहाँ पे देखिए जो यूडीएल लग रहा है उसको अपने को किसके साथ लेना पड़ेगा, आर वन के साथ लेना पड़ेगा, और डब्ल्यू वन आपका अलग खाने में रहेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे इक्वेशन लिखी, मैंने यूडीएल को देखिए आर वन के साथ लिया है, आर वन के साथ, और यूडीएल का मोमेंट भी यहाँ पे मैंने लिया है। आर वन का मोमेंट कितना हो जाएगा, आर वन इंटू एक्स, और यूडीएल का मोमेंट कितना हो जाएगा, यूडीएल कितने लेंथ पे लग रहा है, एक्स लेंथ पे लग रहा है, तो यूडीएल का वेट आपका कितना आएगा, ओमेगा इंटू एक्स आएगा, क्योंकि यूडीएल का वेट दिया है ओमेगा न्यूटन पर मीटर, एक मीटर पे भार कितना, ओमेगा न्यूटन, तो एक्स मीटर पे कितना होगा, ओमेगा एक्स। ये ओमेगा एक्स यहां से कितने दूरी पर लगेगा, एक्स बाई टू पे लगेगा, तो आप लिखेंगे omega x into x by two. इसको अपन माइनस लिखेंगे क्योंकि डाउनवर्ड है और आर वन आपका ऊपर की ओर लग रहा है, इसलिए मैंने इसके मोमेंट को प्लस लिखा है। अब क्या होगा, डब्ल्यू वन का मोमेंट अपने को लेना है, तो डब्ल्यू वन के लिए ये वाला जो डिस्टेंस आएगा कितना आएगा, एक्स माइनस ए, क्योंकि ये डाउनवर्ड है इसलिए यहाँ पे मैंने माइनस लिखा। तो ये आपकी बन गई बीम डिफरेंशियल इक्वेशन। इसको हम एक बार इंटीग्रेट कर देते हैं और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन देखिए फर्स्ट खाने में मैं जोड़ देता हूँ, तो ये बन गई आपकी स्लोप इक्वेशन।
ये x को इंटीग्रेट करा x square by two, x square को इंटीग्रेट करा तो एक्स क्यूब बाई थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। यहाँ पे कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आ गया सी वन, और इसको इंटीग्रेट करेंगे x माइनस ए को तो x माइनस ए का होल स्क्वायर बाय टू। फिर हम क्या करेंगे, इसको भी एक बार इंटीग्रेट कर देंगे तो ये आपकी डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन गई, और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन देखिए पहले खाने में हम जोड़ रहे हैं और इसको इंटीग्रेट करा तो ये आ गया। हमारा जहाँ पे सपोर्ट लगा है वहां पे डिफ्लेक्शन क्या होगा, जीरो। हम लिखेंगे x की वैल्यू जहाँ पे जीरो रहेगी y की वैल्यू जीरो आएगी। तो जब x की वैल्यू जीरो आप पुट करेंगे तो y की वैल्यू जीरो आएगी, तो इक्वेशन खाली आपको यहीं तक लेना है, किसकी वैल्यू निकालने के लिए, c2 की वैल्यू निकालने के लिए, क्योंकि अगर x की वैल्यू यहाँ पे जीरो पुट कर देंगे तो ये वैल्यू निगेटिव आ जाएगी, zero minus a minus a आ जाएगा, तो ये कभी भी निगेटिव नहीं आना चाहिए। और सेकंड कंडीशन क्या है, जब x की वैल्यू l हो जाएगी तब भी y की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो जब x की वैल्यू l पुट करेंगे तो आपको ये पूरी इक्वेशन लेना पड़ेगा और y की वैल्यू जीरो करना पड़ेगा। अगले केस में मैं यूडीएल देखिए W1 के से स्टार्ट करूंगा। अगले केस में देखिए यूडीएल को मैंने W1 के साथ स्टार्ट किया, तो अगर आप इक्वेशन बना लेंगे तो इसमें स्लोप और डिफ्लेक्शन आराम से निकाल लेंगे। तो देखिए इक्वेशन बनाने के लिए यहाँ पे मैंने क्या करा, एक सेक्शन लिया जिसकी दूरी यहाँ पे कितना है x। तो R1 का जो मोमेंट यहाँ पे लेंगे उसको अलग लिखेंगे और W1 और यूडीएल के मोमेंट को अपने को एक खाने में लिखना है। तो देखिए हमने इक्वेशन बनाई E I d square y upon d x square equal to R one into x. अब इन दोनों का मोमेंट अपने को लेना है, तो देखिए W1 की दूरी यहाँ से कितनी आ जाएगी, that is x minus a, ये डाउनवर्ड है तो इस, इसको मैंने क्या लिखा है, निगेटिव लिखा है। अब यूडीएल का भी मोमेंट यहाँ पे लेना पड़ेगा, तो यूडीएल का पहले वेट निकालेंगे तो ये कितना होगा, omega into x minus a, और यहाँ से कितने दूरी पर लगेगा, x minus a divided by two पे लगेगा। तो यूडीएल का मोमेंट आ जाएगा omega x minus a into x minus a divided by two, तो वो इतना आ जाएगा। चूंकि दोनों डाउनवर्ड लग रहे हैं इसलिए दोनों के मोमेंट को मैंने क्या लिखा है, निगेटिव लिखा है, क्योंकि इसके कारण डिफ्लेक्शन क्या होगा, नीचे की ओर होगा, इसलिए निगेटिव। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को, इन, इस इक्वेशन को एक बार इंटीग्रेट करता हूँ और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले खाने में लिखता हूँ, तो ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी। इस इक्वेशन को हम बोलते हैं स्लोप इक्वेशन। इसको भी हम एक और बार इंटीग्रेट कर देंगे तो ये आपकी डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन जाएगी। यहाँ पे देखिए और नया कांस्टेंट आ गया, दैट इज सी टू आ गया। तो इन दो इक्वेशन से स्लोप और डिफ्लेक्शन हम कहीं पे भी निकाल सकते हैं। अगर इन दोनों के बीच में अगर आपको निकालना है स्लोप और डिफ्लेक्शन तो खाली पहले खाने तक आपको इक्वेशन लेना है, और अगर आपको इन दोनों के बीच में कहीं पे स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना है तो आपको ये पूरी इक्वेशन लेना पड़ेगा सेकंड खाने तक। अब अपने को सी वन सी टू निकालना है, तो जहां पे सपोर्ट लगा रहता है वहां पे डिफ्लेक्शन कितना आता है, जीरो। तो हम जानते हैं x बराबर जीरो पे deflection y equal to zero, तो उससे आपका सी टू की वैल्यू निकल जाएगी। x बराबर l पे भी डिफ्लेक्शन y जीरो है, ये पुट करेंगे तो आपकी सी वन की वैल्यू निकल जाएगी।
अगला केस देखते हैं। अगले केस में देखिए हम जो यूडीएल लगा रहे हैं उसको एंटायरली डिफरेंट लगा रहे हैं। ये देखिए किसी के साथ नहीं है, है ना, मतलब इसको अलग खाने में, इसके मोमेंट को अलग खाने में, इसके मोमेंट को अलग खाने में, और इसका जो मोमेंट अपन लेंगे उसको हमको अलग खाने में लिखना पड़ेगा, क्यों इसको किसी के साथ भी नहीं लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमने एक सेक्शन लिया, उसकी दूरी यहाँ से कितना है, एक्स है। अब बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बनाई, हमने लिखा moment at x equal to E I d square y upon d x square. तो देखिए यहाँ पे आर वन का मोमेंट लिया, आर वन इंटू एक्स अलग लिखा है, डब्ल्यू वन का मोमेंट मैंने देखिए अलग एक खाने में लिखा है, और इसको मैंने एक अलग खाने में लिखा है, तीनों को अलग अलग लिखा है। अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को एक बार इंटीग्रेट कर देंगे तो ये आपकी स्लोप इक्वेशन बन जाएगी। इसको एक और बार इंटीग्रेट करेंगे तो डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन जाएगी, और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को हम पहले खाने में जोड़ेंगे। अब देखिए यहाँ पे सपोर्ट लगा है, वहाँ पे डिफ्लेक्शन जीरो होगा, तो सी वन सी टू की वैल्यू निकालने के लिए हम x की वैल्यू जीरो लेंगे, जहाँ पे y की वैल्यू जीरो आएगी, x की वैल्यू l लेंगे, वहाँ पे डिफ्लेक्शन y की वैल्यू जीरो आएगी। अब आपको अगर कोई चीज स्लोप और डिफ्लेक्शन इन दोनों के बीच में निकालना है तो खाली इतनी इक्वेशन लेना है। अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन इन दोनों के बीच में निकालना है तो आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन की इक्वेशन यहाँ तक लेना है। अगर आपको स्लोप और डिफ्लेक्शन यहाँ पे कहीं निकालना है तो आपको ये पूरी इक्वेशन लेना पड़ेगा स्लोप और डिफ्लेक्शन की। अगला केस देखते हैं। अगले केस में जो यूडीएल है, ये जो यूडीएल है आपका, हमने खाली यहीं तक लगाया है, ठीक। और हमें क्या करना है, स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना है, तो हमें थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, हमें यूडीएल को अंत तक लगाना पड़ेगा। कंस्ट्रक्शन में क्या करना पड़ेगा, यूडीएल यहीं तक लगा था तो इसको पहले अंत तक लगाना पड़ेगा। तो देखिए मैंने अंत तक जोड़ दिया। अगर ऊपर आपने अंत तक नीचे की ओर जोड़ा है तो नीचे भी आपको अंत तक ऊपर की ओर जोड़ना पड़ेगा, तो ऊपर का जोड़ा हुआ क्या हो जाएगा, नलीफाइड हो जाएगा। तो ये जो यूडीएल लग रहा है वो नीचे की ओर फोर्स लगा रहा है, और ये जो यूडीएल लग रहा है ये क्या कर रहा है, ऊपर की ओर फोर्स लगा रहा है। जितना नीचे लग रहा है उतना ऊपर लग रहा है, ठीक। तो अब अपन क्या करेंगे, ऊपर वाले पूरे यूडीएल को एक ले लेंगे, क्योंकि इन सारे यूडीएल की इंटेंसिटी क्या है, सेम है। तो यहाँ पे देखिए इसका मोमेंट लेंगे, वो एक खाने में लिखेंगे, ये जो ऊपर वाली यूडीएल लग रही है इसको दूसरे खाने में लिखेंगे, ये जो नीचे ये यूडीएल लग रहा है इसको तीसरे खाने में लिखेंगे। ये यूडीएल नीचे की ओर फोर्स लगाएगा और नीचे वाला जो यूडीएल है वो कहाँ लगा रहा है, ऊपर की ओर फोर्स लगाएगा। तो देखिए हम क्या करेंगे, इक्वेशन बना लेंगे। पहले हमने क्या करा, सेक्शन लिया यहाँ पे, इसकी दूरी यहाँ पे कितना है, एक्स है। तीनों को अलग-अलग खाने में लिखना है। तो पहले देखिए मैंने आर वन का मोमेंट लिया, आर वन इंटू एक्स लिखा, फिर इस वाले यूडीएल का मैं मोमेंट ले रहा हूं, minus omega into x minus a का होल स्क्वायर बाय टू लिखा। फिर नीचे वाले यूडीएल का मोमेंट मैंने लिखा, इसको अपवर्ड आप कंसिडर करेंगे। यहाँ पे जब आपने डाउनवर्ड यहाँ पे जोड़ा है तो यहाँ पे आपको अपवर्ड भी जोड़ना पड़ेगा। तो इसका मोमेंट लेंगे तो ये दूरी कितनी आएगी, x minus a plus b आएगी, x minus a plus b. तो इस, इस यूडीएल का टोटल वेट कितना आएगा, omega into x minus a plus b. वो कहाँ पे लगेगा, यहाँ से आधे डिस्टेंस पे लगेगा, x minus a plus b divided by two पे लगेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने omega into x minus a plus b into x minus a plus b divided by two का मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा। ठीक, तो ये खाना नंबर वन, ये बॉक्स नंबर टू हो गया, ये बॉक्स नंबर थ्री हो गया। तो यहाँ पे तीनों को अलग-अलग में आपने ले लिया। अब क्या करेंगे, इसको एक बार इंटीग्रेट कर देंगे तो आपका स्लोप इक्वेशन बन जाएगी। कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले खाने में लिखना है, इस पूरी टर्म को फिर से इंटीग्रेट कर देंगे तो डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन जाएगी। तो यहाँ पे नया कांस्टेंट आ जाएगा, that is C two. C one C two की वैल्यू निकालने के लिए हम कंडीशन लगाएंगे, x की वैल्यू जीरो पे डिफ्लेक्शन y की वैल्यू जीरो आएगी क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट लगा है, x की वैल्यू L पे भी डिफ्लेक्शन y की वैल्यू जीरो आएगी क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट लगा है। तो अगर यूडीएल आपका अंत तक नहीं होगा तो आपको अंत तक जोड़ना पड़ेगा, अगर आपने अंत तक ऊपर जोड़ा है तो अंत तक आपको नीचे भी जोड़ना पड़ेगा। अगला केस देखते हैं, केस नंबर टेन। अब इसमें हम कपल लगा देते हैं। देखिए यहाँ पे कपल लग रहा है। अब इसके कारण इस बीम में हमको क्या करना है, स्लोप और डिफ्लेक्शन निकालना है। तो यहाँ पे हमको एक सेक्शन लेना पड़ेगा, इसकी दूरी यहाँ से कितना है, x है। तो देखिए इसके मोमेंट को आप अलग लिखेंगे अलग खाने में और कपल के मोमेंट को अलग लिखेंगे। तो आर वन का मोमेंट मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, जो सेक्शन लिया है मैंने, तो उसको मैं लिख सकता हूँ। देखिए आर वन नीचे लग रहा है तो minus R one into x, ठीक। अब कपल का मोमेंट मेरे को लेना है तो ध्यान दीजिए आर वन का जो मोमेंट है उसका नेचर यहाँ पे देखिए कैसा आ रहा है, इसका नेचर कैसा आ रहा है, that is anti clockwise आ रहा है, ठीक। और इसका नेचर कैसा आ रहा है, इसका क्लॉकवाइज आ रहा है। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को आपने क्या लिया है, निगेटिव लिया है, तो क्लॉकवाइज मोमेंट को आपको क्या लेना पड़ेगा, पॉजिटिव लेना पड़ेगा। इसलिए मैंने देखिए इसको यहाँ पे पॉजिटिव लिखा है, ठीक। देखिए ये डाउनवर्ड लग रहा है, डाउनवर्ड के कारण इसमें डिफ्लेक्शन नीचे की ओर होगा, नीचे की ओर होगा मतलब इसको आपको निगेटिव लिखना ही है। लेकिन ये जो डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है यहाँ पे कैसा मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, मतलब आपने एंटी क्लॉकवाइज जो मोमेंट है उसको यहाँ पे निगेटिव लिखा है, तो क्लॉकवाइज मोमेंट को या क्लॉकवाइज कपल को क्या लेना पड़ेगा, पॉजिटिव लेना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए खाली मैंने एम नहीं लिखा है, यहाँ पे जो मोमेंट आएगा वो खाली एम के जितना ही आएगा, जो कपल यहाँ पे लग रहा है या मोमेंट लग रहा है। मैंने क्या करा है, उसमें x minus a to the power zero लिखा है।
X minus a to the power zero लिखा है, क्योंकि मुझे यहाँ पे भी bending निकाल, यहाँ पे भी डिफ्लेक्शन, यहाँ पे भी डिफ्लेक्शन, यहाँ पे भी डिफ्लेक्शन, हर पॉइंट पे डिफ्लेक्शन निकालना है इस मोमेंट के कारण, इसलिए यहाँ पे x वाली टर्म आनी ही चाहिए, आनी भी चाहिए और नहीं भी होना चाहिए, क्योंकि मोमेंट तो खाली m ही आना चाहिए। तो आपने क्या करा, m into x minus a to the power zero कर दिया, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, बचेगा m ही। अब अपन क्या करेंगे, इसको एक बार इंटीग्रेट कर देंगे तो आपकी स्लोप इक्वेशन बन जाएगी और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले खाने में आपको जोड़ना है। तो x minus a to the power zero का इंटीग्रेशन क्या होगा, x minus a to the power one. फिर इस पूरे टर्म को अपन एक और बार इंटीग्रेट कर देंगे तो ये डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन गई और यहाँ पे नया कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आ गया, that is C to. अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें सी वन सी टू की वैल्यू निकालना पड़ेगा। हम जानते हैं x की वैल्यू जीरो पे y की वैल्यू जीरो है, हम जानते हैं x की वैल्यू L पे, ये पूरा L है यहाँ से लेके यहाँ तक, a plus B कितना है, L है, तो y की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। तो हमको क्या याद रखना है, यहाँ पे जब सेक्शन लेंगे तो इसको अलग खाने में लिखना पड़ेगा, इसको अलग खाने में लिखना पड़ेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे यूडीएल लगता रहता तो यूडीएल और m को एक ही खाने में लिखना पड़ता। मान लीजिए यहाँ पे पॉइंट लोडिंग लगता रहता तो पॉइंट लोडिंग, यूडीएल और कपल तीनों को एक ही खाने में अपने को लिखना पड़ता। फिर हम देखते हैं, हम खाली अभी क्या कर रहे हैं, ये इक्वेशन बनाना सीख रहे हैं। अगर ये इक्वेशन बनाना सीख गए तो Macaulay's method बिल्कुल आसान हो जाएगा। तो हम सारे तरीके सीखते हैं, सीख लेंगे जिसकी जरूरत हमको पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे W1 और M एक ही जगह लग रहा है तो इन दोनों को अपने को एक खाने पे लेना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए अंत में मैंने एक सेक्शन लिया है जिसकी दूरी यहाँ से कितना है, x। तो R1 का मोमेंट यहाँ पे लेंगे और इन दोनों का मोमेंट यहाँ पे लेंगे, तो मैंने बीम डिफरेंशियल इक्वेशन बना दी। देखिए R1 into x एक खाने में है, अब इन दोनों को मैं एक खाने में लिखूंगा, minus W into x minus a plus m into x minus a to the power zero. देखिए ये जो कपल, ये जो m, ये W1 है, ये कैसा मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज कर रहा है। और ये कैसा मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा था, क्लॉकवाइज मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा था। तो क्लॉकवाइज मोमेंट को देखिए यहाँ पे मैंने पॉजिटिव लिखा है और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को यहाँ पे निगेटिव लिखा है। और ये कपल कैसा है, ये क्लॉकवाइज है, तो इसके मोमेंट को अपने को क्या लेना पड़ेगा, पॉजिटिव यहाँ पे लेना पड़ेगा। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे एक बार इंटीग्रेट कर देंगे तो आपकी स्लोप इक्वेशन बन जाएगी और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन पहले खाने में आ जाएगा। इसको मैं एक और बार इंटीग्रेट कर दूंगा तो आपकी डिफ्लेक्शन इक्वेशन बन जाएगी और एक नया कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन मिल जाएगा, that is C to. हमें सी वन सी टू की वैल्यू निकालना है। हम जानते हैं x बराबर जीरो पे y की वैल्यू जीरो आएगी, और इसके बाद x बराबर L पे भी y की वैल्यू जीरो आएगी, तो you will get the value of C1 and C2। तो इन जो मैंने कंसेप्ट बना बताया है आपको, यही कंसेप्ट जनरली प्रॉब्लम में लगते हैं, और ये इक्वेशन अगर आपकी बन गई तो प्रॉब्लम में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अब मैं कुछ प्रॉब्लम्स कराऊंगा आप लोगों को, ताकि जो कंसेप्ट मैंने बताए हैं उसका एप्लीकेशन आप लोग कर सकें।